हरी यमुना सहयोग समीती हिमाचल प्रदेश द्वारा रविवार को पॉंटा साहिब सिर्मौर में पावन यमुना नदी के तट पर एक विशाल पॉधर ओपन अभियान की शिरुवात गीता ग्यान संस्थान कुरुक्षेत्र के स्वामी ग्यानानंद जी महराज द्वारा की गई इसके तहट पॉंटा साहिब में यमुना घाट से हरियाना में हतनी कुंड में 20 किलो मीटर यमुना तट पर इस मौनसून सीजन के दौरान लगभग 50,000 पॉधे रोपे जाएंगे इस दौरान हिमाचल के उर्जा मंतरी सुखराम चौधरी और हरियाना के वन मंतरी कवर पाल सिंग ने भी पॉधर ओपन करके अपनी सरकारों की इस अभियान में पूरी सहायता और सहयोग प्रदान करने की प्रतिबधता दोहराई पॉंटा साहिब के यमुना तट पर लगभग 500 पॉधर ओपन किया गया लेकिन आस्था के साथ साथ है पर्यावन शुद्धी का ये प्रयास है आस्था के साथ साथ समाज को जोड़ने का ये प्रयास है साथ ही साथ श्रदालों के पीतर इतने अभाव खुद्पन करने का प्रयास है जैसे हम देखते हैं कि नर्मदा परिकर्मा के रूप में नरमदाच के साथ साथ चल कर के لاखों- blunt tram और लोग प्रति वरेश आस्था भी बढ़ाते हैं उस नाते से सरकार भी समाज भी जहां जहां घु वले मत्रीस शर्कार गुजराद सरकार और भी जो जो प्रात आते हैं नरमदाच जी एक साध हु सब मिलकर के नर्मदा जी का इतना सुन्दर सुरूब बना परिकर्मा पत इतना सुन्दर बना तो ऐसे हमें लगता है कि ये जो प्रारंब है आज ये प्रारंब जाश्ट के लिए पर्यावन शुद्धी के लिए समाज को जोड़ने के लिए एक बहुत ही बंदनिया पहल के रूप में सामने आएगा और हम प्राव से प्रार्थना भी करेंगे कि उनके क्रपा भी साथ मिले समाज का सहयोग भी साथ मिले और यहां हिमाचल सरकार ने जिस ठंक सी शुरुवात की है रनिया सुफराम जी और रनिया कवरपाल जी हर्याणा से साथ हैं तो हमें विश्वास है कि ये पहल एक प्रेर्णा के रूप में पर्यागराई तक पहुंचेगी दिवे हिमाचल टीवी के लिए पॉंटा साहिब से धीरत चोपडा की रिपोर्ट